तो यहां पर से दोस्तों Redmi Note 13 series के तीन स्मार्टफोन हमारे पास है starting with Redmi Note 13 5G जो कि आपको मिल जाता है 6128 के साथ 17999 में यही पर जो next phone है वो है Redmi Note 13 Pro 5G यह हमें 8-128 के साथ मिलेगा 25999 की कीमत में and lastly Redmi Note 13 Pro Plus 5G जो कि हमें 8-256 के साथ मिलता है 3999 में हाला कि इन तीनों phone में बहुत कुछ ऐसा है जो similarity है बहुत कुछ ऐसा है जो difference के साथ आता है तो तीनों में से कौन सा Redmi Note series आपको खरीदना चाहिए आज कि इस वीडियो को आप पूरा देखो आपको सब कुछ पता लगएगा तो Tech Guide style में इस वीडियो को हमने किया है compare भाई मेहनत काफी लगा है इस वीडियो को like जरूर करना और चैनल पर नए होंगे subscribe भी जरूर कर लेना तो start करते हैं कुछ basic information के साथ यहाँ पस है look and design आप देख सकते हैं Redmi Note 13 and 13 Pro 5G काफी हद तक similar लगता है बड़ आक्च्वल में Redmi Note 13 जो है वो polycarbonate back के साथ मिलता है Redmi Note 13 Pro 5G जो आपको मिल रहा है वो glass back के साथ मिलता है और यहीं पर से जो 13 Pro plus 5G आप देख पा रहे हैं यह हमारे पास vegan leather वाला finish वाला है लेकिन बाकी के जो colors हमें देखने को मिलते हैं उनमें भी आपको glass मिल जाएगा तो आप अपने preference के according बाई कर सकते हैं और यहीं पर से दोस्तों गर हम इनके weight के बारे में बात करते हैं तो Redmi Note 13 5G आपको सबसे हलका देखने को मिलता है क्योंकि यह polycarbonate construction के साथ मिल रहा है हाला कि phone बढ़ा है बट फिर भी यह लुक वाइस काफी अचा लगता है back case जो आपको मिलता है उसको आप लगा सकते हैं 13 Pro 5G की बात करते हैं तो यह भी लगबग 187 gram के अप्रॉक्स निकल के आता है और यह phone भी काफी पतला है जो सबसे भारी आपको मिलता है वो है 13 Pro 5G क्योंकि हमारे पास वीगन लेदर वाला है जो कि आप देख सकते 200 gram के ऊपर चला जाता है एक चीज का और धियान रखना कि Redmi Note 13 and 13 Pro में आपको पहले से pre-applied screen guard लगा करके दिया जाता है 13 Pro plus 5G जो की curved display के साथ आता है इसमें लगा करके नहीं दिया जाता है आप चलो इनके specification पर नज़र डाल लेते हैं तो आप देख सकते है thickness and जो यहाँ पर से आपको weight मिलता है company के recording यह mention किया है मैंने बाकी 5000 mAh के लगबग की battery आपको तीनों में मिलेगी Redmi Note 13 Pro जो आपको मिल रहा है उसमें 5100 mAh की मिलती है charging department definitely different है यहाँ पर से 33 watt का charger box के अंदर आपको Redmi Note 13 में मिलेगा 13 Pro की बात करते है तो 67 watt का charger मिलता है and 120 watt का charger आपको Redmi Note 13 Pro plus 5G में देखने को मिलेगा जो color variants है वो यहाँ पर से आप देख सकते हैं इनके नाम अब बात करते हैं दोस्तों display के बारे में तो तीनो smartphone के display यहाँ पर side by side में आपको दिखा रहा हूँ आप देख सकते हैं जो detailing है, quality है definitely अच्छी आपको मिलती है बट यहाँ पर से जो Redmi Note 13 है वो यहाँ पर आपको full HD display प्रोवाइट कर रहा है और इसमें HDR का support नहीं है बट overall जो quality है वो ठीक ठाक आपको मिल जाती है अगर आप इन तीनों को compare करते हैं Redmi Note 13 Pro 5G की बात करते हैं तो यहाँ पर से brightness definitely थोड़ा बेटर है और साथ ही साथ यह 1.5K resolution को support करता है हालकि यहाँ पर भी मैंने YouTube पर देखा तो HDR का support नहीं मिलता है और यह जो दोनों phone मैंने आपको दिखाया Redmi Note 13 and 13 Pro यह flat screen के साथ आते हैं यानि के curve display यहाँ पर नहीं मिलेगा 13 Pro Plus की बात करते हैं तो यहाँ पर से आपको curve display देखने को मिलता है जो कि again look wise थोड़ा अच्छा ही लगता है काफी लोगों को but honestly gaming के purpose अगर आप देखोगा तो flat screen को मैं preference जादा करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों जो हमने test किया था तो HDR का support मिलता है YouTube पर जो कि आप देख सकते हैं और यहाँ पर से detailing clarity यह सब देखा जाए तो 13 pro and 13 pro plus में थोड़ा बेटर आपको मिलेगा obviously due to more pixels हलाकि यहाँ पर से screen का जो आपको specification मिलता है वो आप देख लो दोस्तो 6.67 inches का आपको मिलेगा flat screen दोनों में आपको मिलता है इसमें full HD है इसमें 1.5K resolution के साथ मिलेगा यह curve आता है 1.5K resolution के साथ है इसके अलावाद जो आपको refresh rate देखने को मिलता है वो यहाँ पर variable आपको मिल जाएगा 13 pro and 13 pro plus में साथ ही साथ pixels obviously जादा आपको देखने को मिलते हैं जो कि आप देख सकते है और इसके अलावाद दोस्तों यहाँ पर से जो brightness भी मिलती है वो definitely आपको 13 pro and 13 pro plus में जादा देखने को मिलेगा as compared to 13 and gorilla glass victus का support आपको इन दोनों phones में मिलेगा जहाँ पर से gorilla glass 5 आपको मिलता है इस phone के अंदर और अची बात यह है दोस्तों कि AMOLED डिस्पले तो तीनों ही है बट Dolby Vision का support आपको मिलेगा 13 pro के अंदर आपको 13 pro plus में Dolby Vision के साथ-साथ HDR का भी support मिलता है इसके अलावा दोस्तों body की बात करते हैं तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको start में बताया था कि Redmi Note 13 आपको मिलता है सब में आपको glass back मिलेगा 13 pro plus जो है उसमें glass का भी आपको मिलता है option और एक जो वेगन लेदर है वो भी आपको मिलता है और physically दोस्तों एक और difference आपको मिलता है Redmi Note 13 में आपको side के तरफ fingerprint scanner मिलता है 13 pro में ये चीज़ आपको in display में देखने को मिल जाता है इसका speed भी हमने test किया था 13 pro plus में भी in display आपको ये चीज़ देखने को मिलता है साधी साथ जो 13 pro plus है वो IP68 rated भी है दोस्तों तो पानी ये समय जाएगा तो काफी हद तक आपका ना phone खराब होने का कम chances रहेगा इसके लाबा दोस्तों बाकी जो features और जो details है वो यहाँ पर से आप screen पे भी देख सकते हैं वैसे आगे के features बताने से पहले दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज लाइक कर देना और चैनल पे नहीं होंगे subscribe ने किया है तो वो भी कर लेना प्लीज नेक्स बात कर लेते हैं hardware के बारे में और ये चीज बताना बहुत जरूरी हो जाता है पहले start करते हैं दोस्तों यहाँ पर से Antutu Scores के साथ तो आप देख सकते हैं जो Redmi Note 13 है वो 4.5 lakh के उपर का score निकाल करके देता है और जो UFS 2.2 storage type है उसके जो speed test हमने किये थे वो decent निकल के आये थे 13 Pro की बात करते हैं तो यह 5.8 lakh के उपर का Antutu Scores निकाल करके दे रहा है यहाँ पर भी UFS 2.2 का storage type यूस किया गया है जिसके storage test के speed आप देख सकते हैं talking about 13 Pro plus 5G तो 7.2 lakh के उपर का score निकाल करके देता है और यहाँ पर से दोस्तों अगर बात करते हैं के specification को ले करके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 4NM का processor आपको दोनों मिलता है 13 Pro and 13 Pro Plus में आपको Snapdragon का 7S Gen 2 दिया गया है 13 Pro में और MediaTaker Dimensity 7200U processor यानि के Ultra processor आपको मिलता है 13 Pro Plus के अंदर बात करते हैं 13 में तो यह आपको Dimensity 6080 का processor दिया जा रहा है जो कि 6NM के fabrication के साथ मिलता है तो battery backup अगेन यहाँ पर इन दोनों फोन में better मिल जाएगी और जहां तक रही बात दोस्तों बाकी details की तो वो भी आप यहाँ पर screen पर देख सकते हैं तो simple short answer यही है कि जितने पैसे आप लगा रहे हैं उसी के साथ से performance आपको मिल रही है but honestly मैं आपको बता हूँ यह तीनों में से कोई भी phone आप खरीदते हैं तो ऐसा नहीं है कि तीनों gaming phone है तो इस चिच का ध्यान रखना क्योंकि 13 pro plus 5G 30,000 के ऊपर चला जा रहा है तो इसी वज़े से मैंने यह statement आपको दिया है इन दोनों phone में आपको decent level of gaming मिलेगा यह दोनों phone कहीं न कहीं gaming oriented नहीं है तो इस चिच का ध्यान रखते हुए ही खरीदना और बाकी phones तो हैं यह 30,000 में जो कि आपको gaming provide कर देते हैं तो decent gaming के लिए ठीक है आपको तीनों में से phone कोई भी price recording आप खरीद सकते हैं बात कर लेते हैं दोस्तों software section की तो तीनों ही phone से थोड़ा सा मैं निराज हूँ क्योंकि तीनों ही phone में आपको out of the box android 13 मिलता है और तीनों phones में ही आपको out of the box MIUI 14 देखने को मिलेगा तो ये चीज कही ना कहीं company ने cost cutting बहुत बढ़ा किया है क्योंकि 2024 में ये तीनों phones launch हुए हैं उस हिसाफ से मैं आपको बता रहा हूँ बट चलो अच्छी बात ये है कि यहाँ पर से तीन साल का OS update आपको मिलेगा and 4 years का security updates मिलेगा बट कहीं ना कहीं Android 14 में ये आता तो एक साल जाधा update मिलता तो यहाँ पर से थोड़ी से चिंदीगिरी की गई है company के द्वारा जिसके लिए और मैं तो सहमती नहीं दिखाऊंगा लेगिन एक चीज का धियान रखना कि तीनों में से कोई भी phone आप खरीदोगे तो extra app and bloat waste definitely आपको मिलेगे जिनको आपको खुद से uninstall करना होगा अगर वो आपके जरूरत का नहीं होगा तो software section में थोड़ा समय निरास हुई इन तीनों phone से अब चलो बात करते हैं camera के बारे में तो मैं आपको पहले features बताता हूँ Redmi Note 13 5G में आपको मिलेगा पीछे के तरफ से EIS का support, वीडियोग्राफी में and 1080p पे आप recording कर सकते हैं और जो front camera आपको मिलता है उसमें 1080 30fps का option मिलेगा यही चीज़ Redmi Note 13 Pro की बात करते हैं तो आपको OIS के साथ 4K 30fps का recording का option मिलता है पीछे के तरह front की बात करते हैं तो 1080, 30 and 60 दोनों का option मिल जाता है 13 Pro plus 5G की बात करते हैं तो यह भी OIS के साथ मिलेगा 4K 30fps and 24fps दोनों का option आपको दिया जाता है दोस्तो और आपको front में 1080, 30 and 60 दोनों का option मिल जाता है अब चलो megapixel की बात कर लेते हैं तो triple camera का setup आपको तीनों ही phones में मिलेगा 8 megapixel का wide end 2 megapixel के चिंदी वाले जो macro sensor है वो तीनों phones में आपको मिलते हैं बट जो main camera उसमें difference है 108 megapixel का main camera आपको मिलेगा इसके अंदर और इन दोनों phones में आपको 200 megapixel के बड़े sensor वाले camera देखने को मिलते हैं जो की Samsung के HP 3 sensor के साथ मिलते ह आप देखो इन तीनों का comparison मैं side by side आपको करके दिखाता हूँ तो obviously जो आपको 13 pro and 13 pro plus में मिलता है camera उसकी detailing as compared to 13 बहुत जादा अच्छी है बट इतना मैं नहीं बूलूँगा कि भाई जमीन आसमान का फर्क है obviously थोड़ा मोड़ा differences तो आपको मिलेगा बट low light में ये difference and simple answer दूँगा भाई Redmi Note 13 pro 5G जो है न वो I think enough है camera के लिए किवल आप 13 pro plus 5G खरीद रहे हो तो कोई sense नहीं बनता है क्योंकि आपको feature wise similar मिल रहा है बस वही है कि processor थोड़ा सा different है तो ISP में differences आएगा बस वही है कि 24 fps पे एक option मिल जाता है recording का बाकी तो यहाँ सब कुछ almost यहाँ similar है इन दोनों में और यह price क recording ठीक ठाक experience आपको देगा 4K recording option नहीं है इसके अंदर तो यहाँ पर से दोस्तों आप बात कर लेते हैं SIM and connectivity option की तो आपको Redmi Note 13 5G में ही केवल hybrid slot मिलता है यानि कि 2 SIM card आप लगा सकते हो या एक SIM card एक memory card लगा सकते है बाकि 13 pro and 13 pro plus में 2 SIM card लगाने का option मिलता है तो यह चीज का धियां रखना मैं opinion part में score elaborate करूंगा जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हाला कि दोस्तों जो type C है 3.5M jack आपको Redmi Note 13 and 13 pro 5G में देखने को मिलता है 13 pro plus में आपको 3.5M jack नहीं मिलेगा IR sensor वैसे तो 3 ही में आपको देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पसे dual speaker आपको तीनों phones में मिलते हैं और इन दोनों phones में आपको Dolby Atmos का support मिलता है और NFC की बात करते हैं दोस्तों तो Redmi Note 13 and 13 pro में यह चीज नहीं है 13 pro plus में आपको NFC out of the box मिल जाता है और यह IP68 के साथ भी आपको मिलता है और 5G की बात करते हैं तो तीनों phones में आपको 5G मिलता कान के पास ले जाओगे तो motion के voice यह detect करके बंद कर देता है यह चीज है दोस्तों और अची बात यह है कि आपको MIUI डाइलर मिल जाता है तो आप चुपके से call recording कर सकते हैं सामने वाले को बीना बताए आप सबसे important चीज भाई price तो यहाँ पर से मैंने तीनों smartphone के जो भी available RAM variants ह उनके prices mention कर दिये हैं जो कि आप देख सकते हैं अब एक चीज मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगा 13 Pro 5G के साथ कि देखो भाई यहाँ पर से dedicated memory card आप नहीं लगा सकते तो भाई 128 GB कहीं ना कहीं आज के date में तो थोड़ा कम हो जाता है अब 256 GB अगर आप देखोगे तो मारे साथ किया है क्योंकि हम Poco X6 Series से भी compare करेंगे इस चीज को तो यह fair नहीं है बाकि आपका क्या वीचार है वो comment में आप जरूर बताइएगा खेर यहाँ पर से आप देख सकते Redmi Note 13 का जो launch price है with discount आप देख लो इसके साथ 13 Pro 5G का भी discount price देख लो with offer आपके सामने हैं यहाँ पर से 13 Pro plus 5G का भी आपको मैंने दिखा दिया है 2000 के discount मिल जा रहे है इस वज़े से यह कम हो जा रहा है बाकि normally जो pricing है वो ऐसा ही रहेगा और जब भी आप खरीतों को देखना कुछ bank offer और discount मिल सकते हैं खेर चलो अब इन सब चीजों को धियान में रख करके इस video करते हैं conclude take ID style में और आपको अपना एक honest opinion बताते हैं कि after all तीनों में से कौन सा फोन जाद अवर्थीत है तो तीनों फोन में जितने price आप पे करोगे उसके recording आपको यहाँ पर से features मिलेगा उसी के recording आपको performance मिलने वाला है camera यह सब भी उसी के recording मिलेगा तो जो Redmi Note 13 5G एकदम एक तरीके से basic phone है अगर आप Redmi Note 13 series का देखते हैं उसके हिसाफ से मैं बोल रहा हूँ और यहाँ पसे जिस price में आप यह pay कर रहे हो उसके recording decent सा specification आपको मिलता है camera experience मैंने जितना notice के भाई ठीक है इसके साथ phone काफी जादा हलका है यह इसका एक USB होने वाला है and look wise तो यह phone अच्छा है ही तो यह 6-128 वाला variant आप इसको देख सकते हैं although देखो यह price यह सब कम होता तो अच्छी बात होती ही तो price को मैं फिलाल के यहाँ पर से side रख रहा हूँ बाकि Redmi Note 13 5G and 13 Pro plus 5G की बात करते हैं तो देखो यहाँ पर performance में बहुत जादा फर्क आपको महसूस नहीं होगा day to day task में अगर आप यूज करते हैं बाकी camera experience भी moreover मुझे ठीक ही लगा दोनों का बाकी यहाँ पसे जो battery department है वो सब भी आपको अच्छा मिलता है लेकिन obviously अगर आप यहाँ पर से 4-5,000 रुपया जादा दे रहे हैं तो आपको storage जादा देखने को मिल जा है क्योंकि अगर आप gaming oriented बंदे हो तो भाई इस price में आपको अच्छे-चे phones मिल जाते हैं already market में like Poco X6 Pro 5G है available तो वो सब चीज तो है बड़ यह phone उनके लिए sense बनाएगा जिनको curve display चाहिए IP68 की rating चाहिए 120 watt का आपको adapter चाहिए तो ही आप इस phone को देखना otherwise camera, display, look यह सब-सब कुछ इस phone की भी अच्छी है बस वही है कि यहाँ पर 120 watt का charger नहीं मिलेगा लहीन अच्छी बात यह कि 3.5M jack है इसके अंदर नहीं है तो सब चीजों को ध्यान में रखते हूँ अगर मैं market से compare करते हूँ Poco X6 series को तो भाई तीनो phones ना price काफी जाधा आपसे ले रहे हैं क्यों अगर आप इससे इसमें देखते हो तो यहाँ पर camera अच्छा मिल जाता है, display अच्छा मिल जाता है, glass back मिलता है, इससे इसको compare करोगे तो यहाँ पर से आपको curve display मिलेगा, साथ जाथ performance थोड़ी better मिल जाएगी, 120 watt का charger मिलेगा तो यह सब चीज है, तो जो budget आपका है उसके recording आ आपको बता दिया है already, बाकी आप से जाना चाहूँगा कि आप होते तो कौन सा phone खरीदते हैं, और साथ ही साथ तीनो phone की unboxing मैंने already कर रखा है, इन दोनों को मैंने flip card से मंगाया था, इसको Amazon से मंगाया है, तो भाई इस चीज को please appreciate करना, वीडियो अच्छा लगा है, तो ताम आपसे नेक्स वीडियो में, thanks a lot for watching.